Hello friends, welcome to my channel. और आज हम बनाएँगे vanilla cake premix और chocolate cake premix, जो कि बहुत आसान रेसिपी है। और जैसे आप केक प्रीमिक्स बाहर से लाते हो तो ये बिल्कुल वैसे ही बन के रेडी हो जाता है। एक बार आप इसे ट्राई करोगे घर पे तो बाहर से केक प्रीमिक्स लाना भूल जाओगे फ्रेंड्स। तो यहाँ vanilla cake premix और chocolate cake premix, ये दोनों रेसिपी हम यहाँ पे बनाने वाले हैं। साथ ही में मैं आपको इसी प्रीमिक्स से केक का स्पंज भी बना के दिखाऊँगी, जो कि बहुत सॉफ्ट और टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो अब हम vanilla cake premix बना रहे हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम मैदा, मतलब ए, एक बाउल मैदा है फ्रेंड्स। साथ ही में मैंने लिया है 100 ग्राम पाउडर शुगर, तो लगभग ये आधा बाउल पाउडर शुगर है। उसके साथ हमने लिया है दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर। तो जितना हमने शुगर लिया है उससे आधा हमें मिल्क पाउडर लेना है। तो उसके बाद अब हम लेंगे half teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और one four teaspoon citric acid. तो साइट्रिक एसिड भी इस रेसिपी में बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। किसी भी स्टोर में जहाँ पे केक का मटेरियल मिलता है वहाँ पे आपको ये आसानी से मिल जाएगा। तो अब हम लेंगे एक मिक्सर का जार और उसमें हम ऐड करेंगे जो हमने मैदा लिया था 200 ग्राम उसको। तो लगभग एक बाउल मैदा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो उसी के साथ हम अब इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम पाउडर शुगर। अब हम उसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर, जो कि दो टेबलस्पून हमने ली थी। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर डाला है। और हाफ टी स्पून मैंने बेकिंग सोडा डाला है। उसी के साथ मैंने यहाँ पे डाला है one four teaspoon citric acid. अब हम मिक्सर का ढक्कन लगा देंगे और उससे एक बार मिक्सर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिक्सर में इसे चला लिया है थोड़ी देर, एक मिनट के लिए। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम एक बाउल लेंगे, उस पर एक छन्नी रख देंगे इस प्रकार से, और जो हमने मिक्सर में केक प्रीमिक्स बनाया है उसे इसमें डाल देंगे। अब इसे हल्का सा मिक्स करते हुए छान लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे छान लिया है अच्छी तरह से। तो छानना भी यहाँ पे बहुत ज़रूरी है।
तो हमारा vanilla cake premix बिल्कुल रेडी है। मैंने यहाँ पे कोई भी वैनिला इसेंस का पाउडर नहीं डाला है, ताकि आप किसी भी फ्लेवर का इसेंस डाल के इसे बाद में स्पंज इससे बेक कर सकते हो आप इसके लिए। तो इसे इसी तरह से एयर टाइट कंटेनर में भरकर साइड में रख दीजिए, फिर आप इसे एक से दो महीने के लिए आराम से यूज़ कर सकते हैं। अब हम बनाने जा रहे हैं chocolate cake premix. तो फ्रेंड्स, जो हमने vanilla cake premix बनाया है, सेम उसी प्रोसेस से हम chocolate cake premix बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने जो vanilla cake premix लिया था तो उसी में मैंने बस दो tablespoon cocoa powder add किया है। तो आप यहाँ पे दे देख सकते हैं। जो भी मटेरियल हमें, हमने vanilla cake premix बनाने के लिए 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 थे, बिल्कुल वही मटेरियल मैंने यहाँ पे लिए है। बस ये जो कोको पाउडर है, उसे ही आपको दो टेबल स्पून उसमें ऐड कर देना है। तो यहाँ पे दो टेबल स्पून मैंने कोको पाउडर ले लिया है। जो भी मटेरियल हमने लिया था, उसे फिर से मिक्सर में डाल देंगे और एक बार मिक्सर चला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बार मिक्सी में इसे घुमा के मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं हमारा chocolate cake premix भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें उसी प्रकार से एक छन्नी रखेंगे और जो हमने केक प्रीमिक्स अभी रेडी किया है उसे इसमें डाल देंगे और छान लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से मैंने इसे छान लिया है। अब हम इसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं। आप इसे एक से दो महीने तक आराम से रख के यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपका मन करेगा तब आप इसे 200 ग्राम लेकर इससे एक स्पंज आराम से बना सकते हैं। तो इसे मैंने एयर टाइट कंटेनर में भरकर साइड में रख दिया है। अब हम लेंगे vanilla cake premix जो कि हमने पहले बनाया था। तो यहाँ पे मैंने साइड में बाउल में 200 ग्राम vanilla cake premix निकाल लिया है। हम उसे एक बर्तन में डालेंगे तो लगभग 200 ग्राम vanilla cake premix है मतलब एक बाउल।
तो अब हम यहाँ पे vanilla cake premix से वैनिला स्पंज बना रहे हैं फ्रेंड्स। मैं आपको एक स्पंज बेक करके दिखाऊँगी कितना सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पे मैंने डाला है वैनिला एसेंस, पाँच से छः बूंदे आपको यहाँ पे वैनिला एसेंस डालनी है। साथ में मैंने यहाँ पे सौ ग्राम पानी लिया है, सौ एम एल सॉरी सौ एम एल पानी लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका बैटर बना लेंगे। तो इस प्रकार थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम बैटर बनाएँगे। पूरा पानी हमें एक साथ इसमें नहीं डालना है फ्रेंड्स। लगातार मिक्स करते हुए पाँच मिनट के लिए अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है, एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए। तो ये मिक्स हो चुका है। अब सबसे लास्ट में हम यहाँ पे दो टेबल दो टीस्पून हमें यहाँ पे ऑयल डालना है। तो करीबन दो टीस्पून मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है और फिर से एक बार इसे मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं बैटर किस प्रकार से बन के रेडी हुआ है। तो यहाँ पे मैंने एक केक टिन ले लिया है, उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। बर्तन पे मैंने एक गैस ऑन करके मैंने उस पर एक बर्तन रख दिया है और बर्तन को हम 10 मिनट के लिए फ्री हीट होने देंगे। तब तक हम बैटर इस टीन में डाल डाल लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो अब हम 10 मिनट हो चुके हैं इस बर्तन को फ्री हीट किए हुए। आपको इस प्रकार से अंदर एक रिंग रखनी है और जो केक टिन में हमने केक का बैटर निकाला था उसे हम इसमें रख देंगे। अब हमें इसे ढककर 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पे बेक करना है। हमारा फ्लेम लो ही रहेगा 15 मिनट। हमारा फ्लेम लो ही रहेगा 20 से 25 मिनट के लिए। तो आप यहाँ पे टाइम भी देख सकते हैं। हम 25 मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 25 मिनट हो चुके हैं। लो फ्लेम पे हमने केक को बेक करने के लिए रखा था। अब हम एक टूथपिक की सहायता से चेक करेंगे कि बेक हुआ है कि नहीं हमारा केक। तो इस प्रकार से मैं आपको दिखाती हूँ। हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ रही है। हमारा केक बेक हो चुका है। 25 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। अब इसे रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देते हैं 10 मिनट के लिए। याद रखना फ्रेंड्स, इसे ठंडा होने के बाद ही रिमूव करना है टीन से, नहीं तो ये टूट सकता है। तो इस प्रकार चाकू की सहायता से अलग करके मैंने इसे पलटी करके निकाल लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा स्पंज कितना अच्छा बना है, बिल्कुल जाली जाली इसको आ चुकी है। तो मैं चाकू की सहायता से इस प्रकार आपको कट करके दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं हमारा स्पंज कितना सॉफ्ट बना है।
इतनी जाली हमारे स्पंज को आ चुकी है तो आप हमारे केक प्रीमिक्स को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।